होगी जहर खाने के बाद।
जी एग्जैक्टली ये एक गंभीर सवाल है कि प्रशासन के ऊपर, उत्तर प्रदेश प्रशासन का इतना ढुलमुल रवैया और ये एक कास्ट बाइस जो सोसाइटी, मतलब सोसाइटी तो और छोड़िए, जब प्रशासन इन मुद्दों पे जातिवादी तौर पे कार्रवाई करने की कोशिश करता है, इसमें बहुत क्लियर है कि लोगों से अगर पूछा जाए उस लोकल एरिया में तो उनको पता है कि वो घटना किन्होंने उसको अंजाम दिया, वो किस समुदाय से थे, कौन लोग थे, क्यों दिया, तो वो सब कुछ क्लियर है। इसमें नज़र में ये आता है कि उन 5-6 उन्हीं के ही रिलेटिव, उन्हीं के चचेरे भाई वगैरह, उनको उसमें अरेस्ट किया जाता है। उसमें से 5 भाइयों को में से एक के ऊपर और जोर से दबाव दिया जाता है और वो इस हद तक मजबूर हो जाता है कि उसको ये लगने लग जाता है कि प्रशासन मेरे लिए है ही नहीं, सरकारें मेरे लिए है ही नहीं। और उसको मजबूरी में उसको जब ये लगता है कि मैं हताश हूँ, मतलब मैं अपनी बहन, उसको इतनी ज़्यादा अपने अंदर इतना गिल्ट फील होता है कि ये आरोप भी मेरे ऊपर लग रहा है, तो मेरे लिए तो कोई सरकार सत्ता है नहीं, तो उसको मजबूरन वो जहर खाना पड़ता है। और आज वो हमारे बीच में नहीं है। मतलब इस हद तक जब कोई सरकारें चल रही हैं तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि देश में किस हिसाब से व्यवस्था है, उत्तर प्रदेश की व्यवस्था किस हिसाब से है। जो बेटी पढ़ाओ बेटी बढ़ाओ का जो जुमला था, मैं उसको जुमला बोल रहा हूँ आज, वो जुमला था, उसकी किस तरह से दुर्गति हो रही है इस देश में, तो उसकी तरफ मुझे लगता है कि ये बहुत ही गंभीर मसला है।
जी। कल पीड़ित परिवार बोल रहे थे कि sanjali की डेथ बॉडी थी वो ज़बरदस्ती सरकार ने उठाई और उसका अंतिम संस्कार कर दिया।
जी
वो नहीं चाहते थे कि उसका अंतिम संस्कार रात को हो, वो सुबह चाहते। तो वो क्या प्रशासन क्यों इतना टॉर्चर करके उसको रात को ही अंतिम संस्कार करना?
देखिए, जैसे मैं आपको जैसे बोल रहा हूँ कि समाज जेंडर बाइस्ड तो हो सकता है कि स्वभाव एक व्यवस्था चली है, सामाजिक व्यवस्था, उस हिसाब से प्रश्न चिन्ह तब खड़ा होता है और बहुत बड़ा डर तब है जब सत्ता कास्ट वाइज होना शुरू हो जाता है, जातिवादी होना शुरू हो जाता है, जब हमारा सिस्टम जातिवादा होना शुरू हो जाता है। तो मैं वही बोल रहा हूँ कि उनको मतलब क्या ये सवाल प्रश्न चिन्ह खड़ा है उत्तर प्रदेश सरकार के ऊपर कि क्या वो इस ऐसी घटनाओं पे इतनी असंवेदनशीलता जो दिखा रही है उस पर क्या वो उसको फिर मोड़ना चाह रहे हैं? तो वो एक प्रश्न चिन्ह उनके ऊपर खड़ा है।
लाठीचार्ज भी किया गया था घर वालों को।
जी जी बिल्कुल, उन पे मतलब उन्हें टॉर्चर किया जा रहा है, उन्हें अलग से, मतलब आप ये तो ओपन है कि जो हमारे पास खबर आ रही है कि ये चीज़ें हो रही है। आप सोच सकते हैं कि पुलिस का तंत्र तो बहुत बड़ा है, सत्ता से बड़ा गुंडा तो कोई होता नहीं है इस देश में। इस देश में क्या सत्ता सबसे बड़ी गुंडे हैं, तो वो उनके पीछे क्या कर रहे होंगे जब उनके साथ लोग नहीं है, तब उनको किस तरह से उनको वो टॉर्चर कर रहे होंगे। तो वो एक बड़ा गंभीर सवाल है। मुझे लगता है कि देश भर की मेन स्ट्रीम की मीडिया को इस मुद्दे पे बहुत ही सजग होना चाहिए और वो किसी समाज या उसकी बात नहीं है। मैं फिर कहूँगा कि देखिए, हर मीडिया वाला, हर इस देश का ब्यूरोक्रेट, इस देश का समाज में रहने वाला व्यक्ति, मंत्री, हर किसी की भी बेटी है, हर किसी की माँ है। अगर वो ऐसी घटनाओं पर चुप रहेंगे तो देख लिए, वो फिर मैं सीधा बोलूँगा कि वो इंतज़ार कर रहे हैं कि उसके परिवार के साथ ये हो, तब वो चीखेंगे, तब वो चिल्लाएंगे। तो मुझे लगता है कि उनको sanjali को ही अपनी बेटी मान लेना चाहिए और उन्हें ये एहसास होना चाहिए कि ये कल के कल उनके घर तक, ये आग उनके घर तक ना पहुँचे, तो इस पे उनको आगे आना चाहिए।